मेरे प्यारे बच्चों, सुप्रभातम। ADITYAM SANSKRIT के इस क्लास में आपका स्वागत है। आज इस क्लास में हम लोग कक्षा नवम की जो पाठ्य पुस्तक है पीयूषम प्रथम भाग, उसके प्रथम पाठ Isha Stuti का अध्ययन करेंगे। इस प्रथम पाठ Isha Stuti में उपनिषद से लिए गए तीन मंत्र हैं और श्रीमद् भागवत गीता के दो श्लोक हैं, यानी कुल जो है पांच पद्य हैं। इन पांचों पद्यों का हम अध्ययन करेंगे। इन पांचों पद्यों के माध्यम से परमब्रह्म परमात्मा सर्वशक्तिमान भगवान की स्तुति की गई है। पाठ का शीर्षक ही है, जैसा कि हम लोग देख रहे हैं, प्रथमः पाठः। प्रथमः का अर्थ क्या होता है? पहला। और पाठः, पाठः मीन्स पाठ, पहला पाठ। शीर्षक क्या है भाई इस पाठ का? Isha Stuti है। ईश शब्द का अर्थ होता है भगवान और स्तुति का अर्थ होता है प्रार्थना, यानी भगवान की प्रार्थना। इस पाठ में किसकी प्रार्थना की गई है? भगवान की प्रार्थना की गई है। आगे लिखता है कि उपनिषदः भगवत गीता च इति जीवनस्य अभ्युदयाय विकसिताः अमूल्या ग्रंथाः। यहाँ कह रहा है कि उपनिषदः यानी उपनिषद, भागवत गीता च और भागवत गीता, जीवनस्य यानी जीवन के अभ्युदयाय यानी उत्थान के लिए, विकसिता मीन्स विकसित, अमूल्या ग्रंथा यानी अमूल्य ग्रंथ है। दोनों के बारे में बता रहा है कि उपनिषद और भागवत गीता जीवन के उत्थान के लिए विकसित अमूल्य ग्रंथ है। एक वाक्य स्पष्ट हो रहा है, उपनिषद और भागवत गीता, उपनिषद भागवत गीता च, उपनिषद और भागवत गीता जीवनस्य अभ्युदयाय, जीवन के अभ्युदय के लिए, जीवन के उत्थान के लिए, जीवन के उन्नति के लिए विकसिता अमूल्या ग्रंथा, विकसित अमूल्य ग्रंथ हैं। आगे देखते हैं, आगे लिखता है उपनिषदः अनेकेषां ऋषीणां विचारान् प्रकटयन्ति। कह रहा है कि उपनिषदः अनेकेषां ऋषीणां विचारान् प्रकटयन्ति। उपनिषदः मीन्स उपनिषद, उपनिषदः पद का क्या अर्थ हो जाएगा? उपनिषद। उपनिषदा मीन्स उपनिषद, अनेकेषां मीन्स अनेकों, ऋषीणां मीन्स ऋषियों के, विचारान मीन्स विचारों को, प्रकटयन्ति मीन्स प्रकट करते हैं। उपनिषद अनेकों ऋषियों के विचारों को प्रकट करते हैं। भगवत गीता तु केवलस्य योगेश्वरस्य कृष्णस्य, और भागवत गीता केवल योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण की क्या करते हैं? विचारान प्रकटयन्ते, विचारों को प्रकट करते हैं। उपनिषद अनेकों ऋषियों के विचारों को प्रकट करते हैं और भागवत गीता केवल योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण के विचारों को प्रकट करता है। आगे देखते हैं, आगे लिखा है उभयत्रापि परमात्मनः सर्वशक्ति संपन्नता दर्शिता। इन दोनों में ही परमात्मा को, इन दोनों में ही उभय, उभयत्रापि, देख सकते हैं आप लिखा है यहाँ उभयत्रापि, इन दोनों में ही परमात्मनः यानी परमात्मा को, ईश्वर को सर्वशक्ति संपन्नता यानी सर्वशक्ति संपन्न दर्शिता दिखाया गया है। इन दोनों में ही परमात्मा को सर्वशक्ति संपन्न बताया गया है। परमात्मा सर्वशक्ति संपन्न है ही, नियंता है वह। आगे लिखता है अस्मिन पाठे तस्यैव परमेश्वरस्य स्तुतिः वर्तते। अस्मिन पाठे, अस्मिन माने इस, पाठे मीन्स पाठ में, तस्यैव यानी उसी, परमेश्वरस्य परमेश्वर की स्तुति वर्तते, स्तुति है। इस पाठ में उसी परमेश्वर की, उसी भगवान की स्तुति है। जैसा कि हम बताए कि तीन पद्य जो है उपनिषद से हैं और दो पद्य जो है श्रीमद् भागवत गीता से है। तो पहला देखते हैं हम लोग, पहला पद्य जो है तैतरीय उपनिषद का है। पहला पद्य किसका है? तैतरीय उपनिषद का है। और यहाँ आ गया, आ गए हम लोग पहले पद्य में। पहला पद्य हमारा हो गया। ये कहता है यतो वाचो निर्वतन्ते अप्राप्य मनसा सह आनंदम ब्रह्मणो विद्वान न बिभेति कुतश्चन। करा यतो वाचो निर्वतन्ते अप्राप्य मनसा सह। यतो वाचो निर्वतन्ते, हमारी आवाज नहीं निकलती। वाचो माने वाणी, यतः माने जब, निर्वतन्ते माने नहीं निकलती है, हमारी आवाज तब तक नहीं निकलती है। आगे लिखा अप्राप्य मनसा सह, मन के साथ को न प्राप्त करके, जब तक हमारे मन का साथ न हो, अप्राप्य मनसा सह यानी मन के साथ के बिना, यतो वाचो निर्वतन्ते, हमारी आवाज, हमारे मुख से आवाज नहीं निकलती है। यतो वाचो निर्वतन्ते अप्राप्य मनसा सह, मन के साथ के बिना हमारे मुख से वाणी, हमारे मुख से आवाज नहीं निकलती है। नीचे की लाइन लिख रहा है, नीचे की लाइन में यहाँ लिख रहा आनंदम ब्रह्मणो विद्वान। आनंदम, आनंदम मीन्स आनंद को प्राप्त होता है। कौन? ब्रह्मणो, जो ब्रह्म को जानता है, विद्वान वही विद्वान है। ब्रह्मणो विद्वान आनंदम, तीन जो है यहाँ पद हैं। लिखा कि ब्रह्मणो जो ब्रह्म को जानता है, ब्रह्म का मतलब परम ब्रह्म पिता परमेश्वर, जो उस परम ब्रह्म पिता परमेश्वर को जानता है विद्वान, वह क्या है? विद्वान है। आनंदम, और वह जो है आनंद को प्राप्त होता है, आनंद में रहता है। न बिभेति कुतश्चन, और वह किसी से डरता नहीं है। न, न माने नहीं, बिभेति माने डरता है, नहीं डरता है, कुतश्चन किसी से भी। तो पूरे पद्य का हमारा अर्थ क्या हो गया कि मन के साथ के बिना हमारे मुख से आवाज नहीं निकलता है। जो परम ब्रह्म परमेश्वर को जानता है, जो ब्रह्म को जानता है, वही आनंद में होता है, वही विद्वान है और वह किसी से डरता नहीं है। इस प्रकार से तैत्तिरीयोपनिषद में लिखा गया है। आगे हम लोग बढ़ते हैं और अगला जो पद्य है हमारा वह बृहदारण्यक उपनिषद का है। बृहदारण्यक उपनिषद क्या कहता है? बृहदारण्यक उपनिषद कहता असतो मा सदगमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतम गमय। एकदम आसान है, देखें इसे। यहाँ लिखा असतो मा सदगमय। माँ का क्या अर्थ होता है? माँ, माँ मीन्स मुझे, माँ मीन्स मुझे, असतो माने असत्य से, सदगमय सतगमय यानी सत्य की ओर ले चलो। माँ असतो सदगमय, मुझे असत्य से सत्य की ओर ले चलो। किससे कहा गया? उस परमपिता परमेश्वर से कहा गया, ईश्वर से कह रहा है क्या कि माँ असतो सदगमय, मुझे असत्य से सत्य की ओर ले चलो। आगे कहता है माँ तमसो ज्योतिर्गमय, माँ माने मुझे, तमसो माने अंधकार से, ज्योतिर्गमय माने प्रकाश की ओर ले चलो, मुझे अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। और नीचे लिखता है, नीचे क्या लिखा? मृत्योर्मा अमृतम गमय। यहां लिख लिया मृत्योर्मा अमृतम गमय, मुझे मृत्यु से अमरता की ओर ले चलो। क्या अर्थ हो गया इसका? आगे लिखा असतो मा सदगमय, क्या हो गया? मुझे असत्य से सत्य की ओर ले चलो। बृहदारण्यक उपनिषद में लिखा कि असतो मा सदगमय, मुझे असत्य से सत्य की ओर ले चलो। आगे लिखा तमसो मा ज्योतिर्गमय, मुझे अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। और फिर लिखा कि मृत्योर्मा अमृतम गमय, मुझे मृत्यु माँ, माँ मने मुझे, मृत्यु मने मृत्यु से, अमृतम गमय अमरता की ओर गमय ले चलो, मुझे मृत्यु से अमरता की ओर ले चलो। तो ये बृहदारण्यक उपनिषद का देख लिए हम लोग, दो पद्य देख लिए। अब तीसरा पद्य हमारा है श्वेताश्वतर उपनिषद का। और श्वेताश्वतर उपनिषद कहता है, यहाँ देख लेते हैं, श्वेताश्वतर उपनिषद कहता है एको देवः सर्वभूतेषु गूढ़ः सर्वव्यापी सर्वभूतान्तरात्मा कर्माध्यक्षः सर्वभूताधिवासः साक्षी चेताः केवलो निर्गुणश्च। यहाँ क्या कह रहा है देखेंगे आप, कह रहा है कि एको देवः, देव कितने हैं? एक हैं, और वही एक देव क्या है? सर्वभूतेषु, सभी भूतों में गूढ़ मन रहस्य है। सभी भूतों में, भूत का क्या अर्थ होता है? जीव। सर्वभूतेषु माने सभी जीवों में, जितने भी प्रकार के जीव हैं, यहाँ चौरासी लाख प्रकार के जीव हैं, सभी जीवों में गूढ़ माने रहस्य है। कौन? एको देवः, वही एक देव, वही एक परमात्मा, वही एक ईश्वर। कह रहा है कि एको देवः सर्वभूतेषु गूढ़ः, एक वही देव है, एक वही परमात्मा है जो सर्वभूतेषु गूढ़, सभी जीवों में क्या है? रहस्य है। और आगे लिखता है सर्वव्यापी, सर्वव्यापी मीन्स हर जगह फैला हुआ है, सर्व सर्वत्र व्याप्त है वह। आगे लिखा सर्वभूतांतरात्मा, सभी भूतों के आत्मा में है। भूत माने जीव, अभी बताया ना आपको, भूत का अर्थ क्या होता है? जीव। और सर्वभूतांतरात्मा यानी सभी जीवों के अंतरात्मा में वह क्या है? स्थित है, जितने भी प्रकार के जीव हैं। आगे लिखता है कर्माध्यक्ष, वह हमारे कर्म का, जो भी हम कर्म करते हैं वह हमारे कर्म का अध्यक्ष है। कर्माध्यक्ष, वह हमारे कर्म का अध्यक्ष है। और आगे लिखता है सर्वभूताधिवास, यानी सर्व माने सभी, भूताधिवास जीवों में क्या करता है? वास करता है। सभी प्रकार के जीवों में वास करता है, जितने भी प्रकार के जीव हैं, जितने भी जीव हैं, उन सभी जीवों में वह वास करता है। आगे लिखता है साक्षी चेता, चेत, चित्त माने होता है हृदय, और साक्षी माने समझ ही रहे हैं, हमारा हृदय उसका क्या है? साक्षी है। क्या साक्षी है भाई? कि केवलो निर्गुणस्य, वह केवल निर्गुण है। वह जो परम ब्रह्म परमात्मा है वह क्या है? निर्गुण है। तो इस पद्य का अर्थ हम क्या लिख लेंगे कि एक ही देव सभी जीवों में रहस्य है, सभी जीवों के अंदर विराजमान है, हर जगह फैला हुआ है, सभी जीवों के अंदर अंतरात्मा के रूप में स्थित है। वह हमारे कर्म का अध्यक्ष है, सभी जीवों में वास करता है, हमारा हृदय उसका साक्षी है और वह केवल निर्गुण है। तो ये तीन पद्य हम लोगों ने अध्ययन कर लिया, और ये तीन पद्य जो है तीन उपनिषदों से थे। ये तीन पद्य हमारे तीन उपनिषदों से हो गए, तैतरीय उपनिषद, बृहदारण्यक उपनिषद और श्वेताश्वतर उपनिषद। इन तीन उपनिषदों के बाद अब जो दो पद्य हमें पढ़ने हैं, ये दो पद्य जो है गीता के हैं, श्रीमद् भागवत गीता के हैं। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। अभी मेरा प्रयोजन ऐसा ही है कि मैं एक वीडियो के माध्यम से आपको इसका अर्थ बता दूं और एक इस पाठ का दूसरा वीडियो आपको मिलेगा जिसमें आपको प्रश्न उत्तर एक्सरसाइज जितना भी आपका अभ्यास कार्य है उस अभ्यास कार्य को मैं हल करा दूंगा। और व्याकरण शास्त्र में बहुत कुछ मेरे द्वारा बना करके आप लोगों के लिए प्रदान किया गया है, देखें। तो आगे देखते हैं हम श्रीमद् भागवत गीता। श्रीमद् भागवत गीता क्या कहता है? कहता है कि त्वमादिदेवः पुरुषः पुराणः त्वमस्य विश्वस्य परं निधानं वेतासि वेद्यं च परं च धाम त्वया ततं विश्व अनन्तरूपम। कह रहा है कि त्वमादिदेवः, त्वम आदिदेवः। देखिए यहाँ, यहाँ लिखता है त्वम आदिदेवः, तुम क्या हो भाई? आदिदेव हो। त्वमादिदेवः, तुम ही आदिदेव हो, यानी तुम्हारे पहले कुछ नहीं था। त्वमादिदेवः, तुम ही आदिदेव हो। पुरुषः, तुम ही पुरुष हो। पुराणः, तुम ही पुराण हो। भगवान श्री कृष्ण, श्रीमद् भागवत गीता, भगवान श्री कृष्ण के लिए कहा गया त्वमादिदेवः पुरुषः पुराणः, तुम ही आदिदेव हो, तुम ही पुरुष हो, तुम ही पुराण हो। त्वमस्य विश्वस्य परम निधानम, त्वमस्य विश्वस्य परम निधानम, तुम ही इस विश्व के क्या हो? परम माने श्रेष्ठ, निधानम माने खजाना, तुम ही इस विश्व के श्रेष्ठ खजाना हो। एक लाइन का क्या अर्थ हो गया हम लोगों का कि तुम ही आदिदेव हो, पुरुष हो, पुराण हो और तुम ही इस विश्व के श्रेष्ठ खजाना हो। आगे लिखता है, आगे लिखता है कि वेतासि वेद्यम, तुम ही वेद हो, सब कुछ जानने वाले हो। वेत्तासि वेद्यम, तुम ही वेद हो और तुम सब कुछ जानने वाले हो। च परम च धाम, और तुम ही क्या हो? परम धाम हो, श्रेष्ठ धाम हो, तुमसे श्रेष्ठ धाम कुछ भी नहीं है। और आगे लिखता है कि त्वया ततम विश्व अनंत रूपम, और आप जो है इस विश्व में अनंत रूप में विराजमान हो, और आप ही इस विश्व में अनंत रूप में यानी भिन्न भिन्न रूप में विराजमान हो। तो यह गीता का जो प्रथम पद्य है उसका अर्थ हम लोग क्या लिख लेंगे? एक एक शब्द को हम लोगों ने जान लिया, अब इसके अर्थ को लिखना होगा तो हम कैसे लिखेंगे कि तुम ही आदि देव हो, पुरुष हो, पुराण हो, तुम ही इस विश्व के श्रेष्ठ खजाना हो, तुम वेद हो, सब कुछ जानने वाले हो, श्रेष्ठ धाम हो और आप इस विश्व में अनंत रूप में विराजमान हो। अब आगे इस पाठ के अंतिम पद्य को देखते हैं।
और पांचवा पद्य हो गया हमारा। यहाँ हम देख रहे हैं पांचवें पद्य को। अब यहाँ हमारा ये पांचवा पद्य है इस पाठ का। पांचवा पद्य क्या कहता है कि नमः पुरस्तादथ पृष्ठतस्ते नमोऽस्तु ते सर्वत एव सर्व अनंत वीर्यामित विक्रमस्त्वं सर्वं समाप्नोसि ततो असि सर्वः। कह रहा है कि नमः, नमः माने प्रणाम करता हूँ। नमः का अर्थ क्या हो गया? प्रणाम करता हूँ उस परमब्रह्म परमात्मा को, योगी राज भगवान श्री कृष्ण को क्या कर रहा है? नमः, प्रणाम करता हूँ। पुरस्तादथ पृष्ठतस्ते, पुरस्तादथ माने आपके सामने से, हे ईश्वर, हे परमात्मा, मैं आपके सामने से क्या करता हूँ? प्रणाम करता हूँ। पृष्ठतस्ते, आपको पीछे से भी प्रणाम करता हूँ, आपको सामने से। पुरस्तादथ पृष्ठतस्ते नमः, सामने से प्रणाम करता हूँ, आपको पीछे से भी प्रणाम करता हूँ। आगे लिखा नमोस्तु ते सर्वत एव सर्व, नमोस्तु ते, नमोस्तु ते, प्रणाम करता हूँ सर्वत एव सर्व, यानी सब ओर से, मैं आपको सब ओर से, जिधर भी हैं आप, मैं उस ओर से, सब ओर से आपको क्या करता हूँ? प्रणाम करता हूँ। आगे लिखा अनंत वीरयामित विक्रमस्त्वम, आप अनंत वीर हैं, विक्रम है, पराक्रमी हैं, आप ही क्या हो? अनंत वीर हो, आप पराक्रमी हो। सर्वं समाप्नोसि ततो असि सर्वः, कह रहा है कि आपसे ही सब उत्पन्न हुआ है और एक दिन आप में ही सब क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा, समाप, समाहित हो जाएगा। हे परमात्मा कह दिया। अब इस पद्य का अर्थ क्या लिखेंगे हम कि मैं आपको सामने से, आपके पीछे से, आपको सब ओर से प्रणाम करता हूँ। आप अनंत वीर हैं, पराक्रमी हैं, आपसे ही सब उत्पन्न हुआ है और एक दिन आप में ही सब समाहित हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। ऐसे परमब्रह्म परमात्मा को मैं कोटि कोटि प्रणाम करता हूँ। तो ये वीडियो मेरा आपको अच्छा लगा हो, आप इसे अवश्य लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। अन्य बच्चे भी जो नाइन्थ या टेंथ में पढ़ने वाले हैं, टेंथ क्लास के भी बुक को मैंने पढ़ाया है, तो नाइन्थ टेंथ के बच्चे यदि आपके संपर्क में हैं तो उनको शेयर करें, उन्हें बताएं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जुड़ें। मैट्रिक एग्जामिनेशन तक हम आपके साथ रहेंगे और बहुत जल्दी ही आगे मैं पूरी किताब को पढ़ाऊंगा, इसका जो अभ्यास कार्य है वह भी मैं आपको प्रदान करूंगा। तो मिलते हैं फिर हम इस पाठ के अभ्यास कार्य के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।